सब्सक्राइब करें लक्षमी हाउस टेलरिंग को शिलाइज से जुड़ी हर एक चीद नई सीखने के लिए तो बने रहे हमारे चैनल पर और नई नई चीजें मिलेंगे आप लोगों को सीखने के लिए चलिए स्वागत है आप सबका इस हमारी चोटी सी वीडियो में तो में अस्तर वाला बिलाओ जिसकी मैंने अस्तर की इसकी स्टेचिंग कर लिए तो मैं आज पिलेटें डालना बताऊंगी पहले मैं निसान लगाऊंगी यह हमारा लेंथ है पूरी पंद्रह पंद्रह पर हमें यहर त्यार करना है तो अब हम इस पर डालेंगे पिलेटें चलिए अब हम दिखाते हैं आगे की पट्टी Platy साइज भूती हैं उसकी लम्बाइ उसकी लम्बाइon हमें 8 रखनी है और आठ का आदा करेंगे तो चार पे हमें ये पिलेट डालनी है निच्चे से भी हम चार पे ही पिलेट डालेंगे और ये कमर की साइज है यहां से हम डाही पे निसान लगाएंगे यह हमारे निसान बिलकुल परफेक्ट होते हैं एक ही बार में प्लेटों की निसान बहुत ही परफेक्ट रहेंगे, यहाँ पे लगाएंगे हम साड़े छेपे, हमारा साड़े छीक का निसान है, यह हमारी यह प्लेट है, इसकी साड़े चार इंच, लंबाई, कि सीदी वाली पिलेट की साड़े 4 इंच इसकी हम रखेंगे 1.5 फार पांच इतनी ही रखनी चाहिए और इसे इसी तरह से हम पिलेटें डालते हैं साधा बिलाउज में तो हमारे एक ही बार में फार्फेट बैठती हैं अब हम इन पर लगाएंगे साधा सिलाई इसलिए लगाते हैं जिससे हमारा कपड़ा जो अस्तर वाला होता है वो हटता नहीं है इसलिए हमें सिर्फ सिलाई लगा लिए इसके ऊपर इसके बाद में हम पिलेटे डालते हैं इससे हमारा कपड़ा इदर का उधर नहीं होता है एक ही बार में बहुत फिनिसिंग के साथ पिलेटे पड़ती हैं तो यह अजिया हमारा अच्छा लगी तो हमारे चैनल पर पहले ब इसलोड़ा गए इसे हमारे दूसरे परले की पिलेटे इक रावर सी लग जाएंगी आप लोगों के लिए नहीं दिखें हैं इस त्रह से हमारे विए फिट वैट गए है विल्कुल परफेक्ट इसी तरह से हम निशान लगाते हैं पिलोट्टों के और इसी तरह से हम सिलाई लगाएंगे तो यह हमारा आइडिया कैसा लगा है आप लोग हमें जरूर बताना कमेंट करके दिखिए कितनी सुन्दर लग रहे हैं पिलेटे एक ही बार में अच्छे से बताएंगे मैंने और इधर उधर हम सिलाई लगाएंगे तो यह हमारे चुटी सी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना कमेंट करना और तब तक के लिए हमारे ने वीडियो के उन्स्यार करना बाबा थैंक्स फॉर वाचिंग